Hello and welcome to all my dear students. कैसे हैं बेटा आप सब लोग? तो एक बार आप सब लोगों का welcome करता हूं माइंड मैप सीरीज में। और आज का जो अपना टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है स्ट्रक्चर ऑफ एटम। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है अगर आप JEE पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो इस टॉपिक को। और आज इस माइंड मैप सीरीज में हम लोग शॉर्ट में रिवीजन करने वाले हैं इस स्ट्रक्चर ऑफ एटम का। लेकिन ध्यान देना बेटा, ये टॉपिक किन बच्चों के लिए है? जिन्होंने इस चैप्टर को एक बार अच्छे से पढ़ लिया है वो बच्चे इस स्ट्रक्चर ऑफ एटम में माइंड मैप सीरीज के लिए हेल्प करेगी। लेकिन जिन्होंने अगर स्ट्रक्चर ऑफ एटम कभी पढ़ा ही नहीं है उनके लिए माइंड मैप सीरीज नहीं है बेटा। ऑलराइट, तो जो बच्चा सीरियसली JEE के लिए प्रिपेयर कर रहा है, अगर एक बार वो अच्छे से इस चैप्टर को रिवाइज करना चाहता है तो वो इस लेक्चर को देख सकता है। Myself Rahul Dudi, BTech from NIT Jaipur, और पिछले आठ साल से मैं आईआईटी, JEE और नीट के लिए आप जैसे बहुत ही प्यारे स्टूडेंट्स को ट्रेन करता आ रहा हूं। आज का जो सेशन है इसमें ये ये टॉपिक्स हैं जो हम लोग कवर करने वाले हैं। डिस्कवरी ऑफ सब एटॉमिक पार्टिकल्स की बात करेंगे, atomic models, dual nature of electromagnetic radiation, dual nature of matter और क्वांटम मैकेनिकल मॉडल। तो डायरेक्ट हम लोग अपने टॉपिक पे आते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले बेटा हम लोग बात करते हैं किसकी? Discovery of sub atomic particles. आप लोगों को पता है कि सब एटॉमिक पार्टिकल में बेटा हम लोगों को तीन डिस्कवरी देखनी होती है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। सबको पता है इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी किसने करी थी? जे जे थॉम्सन ने। उसने क्या किया था? एक डिस्चार्ज ट्यूब ली, उसमें गैस फिल करी और उसने क्या किया, जो एनोड था उसमें, उस एनोड में छोटे छोटे से होल बना दिए, इसके पीछे उसने जिंक सल्फाइड की कोटिंग कर दी। ये जो आपने कैथोड ट्यूब देख रखी है इसमें हाई वोल्टेज उसने अप्लाई कर रखा, हालांकि लिखा होता है कई कई जगह पर टेन थाउजेंड, दस हजार वोल्ट है ना, वो आपको ध्यान रखने की जरूरत नहीं है। और यहां पर प्रेशर भी बहुत कम है, वैक्यूम हल्का सा क्रिएट कर रखा है। ऐसा जब उसने किया तो उसको यहां पर इस एनोड के पीछे यहां पर क्या दिखाई दिया, उसको ग्लो दिखाई दिया। उसने क्या सोचा कि कोई पार्टिकल है जो इधर से इधर की तरफ मूव कर रहा है, यहां पर आपने जो होल बना रखे हैं, इन होल के थ्रू वो पास होके यहां पर उसको हिट कर रहा है। ये जो पार्टिकल रहा होगा उस पर चार्ज कैसा रहा होगा बेटा? उस पर चार्ज रहा होगा नेगेटिव, क्योंकि वो कौन से पार्टी, कौन से इलेक्ट्रोड की तरफ जा रहा था? पॉजिटिव इलेक्ट्रोड की तरफ। तो उस पार्टिकल को क्या नाम दे दिया गया था? नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल को इसने नाम दिया इलेक्ट्रॉन। और ऐसे पार्टिकल की जो रेज हैं उसको नाम दे दिया था उसने कैथोड रे। ऑलराइट, ये जो रेज हैं स्ट्रेट लाइन में मूव करती, हीटिंग इफेक्ट शो करती है। काम की चीज जो है इसमें वो आपके सामने लिखी है कि ये जो रेज होती हैं इनका ई बाई एम रेशियो या फिर इनकी जो प्रॉपर्टीज होती हैं वो इसमें कौन सी गैस आपने फिल कर रखी है इसके नेचर पे डिपेंडेंसी नहीं रखती। मेरी बात समझ में आ रही है? और इलेक्ट्रॉन का चार्ज सारी दुनिया जानती है, इलेक्ट्रॉन का मास nine point one into ten to the power minus thirty one KG होता है, ये भी आप सब लोगों को पता है।
ऑलराइट, बिल्कुल सिमिलर सा ये एक्सपेरिमेंट है किस केस में, जब हम लोग बात करेंगे डिस्कवरी ऑफ प्रोटॉन की। लेकिन इस वाले केस में क्या किया आपने, अब की बार जो परफोरेटेड पहले बार किसको बना रखा था, एनोड, अब की बार होल छोटे छोटे किसमें कर दिए आपने, कैथोड में। तो आपने देखा कि जो कैथोड के पीछे था यहां पर भी आपको ग्लो दिखाई दिया। का मतलब अब की बार जो पार्टिकल है वो एनोड से कैथोड की तरफ मूव कर रहा है। कैथोड पे चार्ज होता है नेगेटिव, और अगर कोई नेगेटिव इलेक्ट्रोड की तरफ पार्टिकल जा रहा है इसका मतलब उस पार्टिकल पे खुद पे चार्ज कैसा रहा होगा, पॉजिटिव चार्ज रहा होगा। तो ये जो पॉजिटिव चार्ज की रेज होती हैं, है ना, इनको नाम दिया जाता है क्या, एनोड रेज। क्या बोला जाता है बेटा इनको, एनोड रेज, या फिर आप इसको कैनाल रेज भी कह सकते हो। और यहां पर अगर आपने इसमें हाइड्रोजन गैस फिल कर रखी है तो उसका जो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल होगा उसको आप प्रोटॉन कह देते हो। लेकिन यहां पर बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है वो ये वाली लिखी है कि जो nature of E by M ratio होता है, नेचर या फिर जो ई बाई एम रेशियो होता है एनोड रेज का, आपने इसमें कौन सी गैस फिल कर रखी है इस गैस की नेचर पे डिपेंड करता है। अगर आप चार्ज देखोगे तो दोनों का सेम होता है, लेकिन इलेक्ट्रॉन का नेगेटिव होता है और जो आपका प्रोटॉन होता है उसका चार्ज पॉजिटिव होता है। इसका जो मास है one point six seven two into ten to the power minus thirty seven minus twenty seven K G होता है। ऑलराइट, आगे बढ़ते हैं और बेटा बात करेंगे हम लोग डिस्कवरी ऑफ किसकी, न्यूट्रॉन की। बहुत ही आसान चीज है। न्यूट्रॉन की डिस्कवरी में क्या किया गया, बेरिलियम जो था उसके ऊपर अल्फा पार्टिकल बॉम्बार्ड करवाया। बेरिलियम का न्यूक्लियस था उस पर अल्फा पार्टिकल बॉम्बार्ड किया। अल्फा पार्टिकल सब लोग जानते हैं, टू एच ई फोर को अल्फा पार्टिकल कहते हैं। Two unit of positive charge and four unit of mass. जब अल्फा पार्टिकल इस पे बॉम्बार्ड किया तो एक बहुत ही अलग सा पार्टिकल मिला जिसके बारे में दुनिया पहले नहीं जानती थी। वो ऐसा पार्टिकल था जिसका चार्ज तो जीरो था लेकिन उसका जो मास था वो लगभग प्रोटॉन के मास के बराबर था। उस पार्टिकल को नाम दिया गया था न्यूट्रॉन। ये न्यूट्रल पार्टिकल होता है, चार्ज जीरो होता है और इसका जो मास है आप चेक कर सकते हो लगभग प्रोटॉन के मास के बराबर है। 1.672 था, ये 1.67 है। क्लियर यहां तक समझ में आई? तो डिस्कवरी ऑफ सबएटॉमिक पार्टिकल के बाद हमें बात करनी है बेटा एटॉमिक मॉडल्स की। सबसे पहले मैं बात करूंगा थॉम्सन एटॉमिक मॉडल। बहुत सिंपल चीज है, थॉम्सन ने अपना जो एटॉमिक मॉडल है उसको रिलेट किया था किससे, आपकी स्क्रीन पर दिखा हुआ है, है ना, सारी दुनिया जानती है इसको, है ना। और अभी तो चलो सर्दियों का मौसम है लेकिन गर्मियों में तुमने खूब निपटाया होगा इसको। वाटरमेलन ये कहता है कि जो आपका एटम होता है उसकी शेप होती है स्फेरिकल, और जैसे इस वाटरमेलन में इलेक्ट्रॉन जैसे जो सीड्स होते हैं, जो बीज होते हैं, उनको उसने कंसीडर किया किसकी तरह, नेगेटिव चार्ज मतलब इलेक्ट्रॉन की तरह, है ना। और जो बाकी जो रेड वाला पोर्शन है उसको उसने बोल दिया पॉजिटिव चार्ज। इसने कहा कि जो पॉजिटिव चार्ज इसका डिस्ट्रीब्यूशन सिमेट्रिक है, लेकिन नेगेटिव चार्ज उसका डिस्ट्रीब्यूशन सिमेट्रिक नहीं है, लेकिन जितना पॉजिटिव चार्ज है उतना ही नेगेटिव चार्ज उसमें प्रेजेंट है। उसने अपनी कैलकुलेशन से एक चीज और भी बोली कि ये जो आपका एटम होता है उसकी रेडियस कितनी होती है, approximately ten to the power minus ten metre के ऑर्डर की होती है। तो ये थॉम्सन का एटॉमिक मॉडल था, इसको प्लम पुडिंग मॉडल भी कहते हैं और कुछ लोग वाटरमेलन मॉडल भी कह सकते हो, इन दोनों से उसकी रिजेम्बलेंस थी इस वजह से। क्योंकि थॉम्सन का जो एटॉमिक मॉडल था बेटा उसमें कोई बहुत ज्यादा चीजें नहीं लिखी हुई, तो उसके बाद कौन आया आपका मार्केट में आया रदरफोर्ड। इसने क्या किया, एक गोल्ड की फॉइल ली और उस गोल्ड फॉइल के ऊपर अल्फा पार्टिकल्स बॉम्बार्ड करवाए। उन अल्फा पार्टिकल्स का जो बिहेवियर था उसके बेसिस पे उसने, उसने अपना एटॉमिक मॉडल डिजाइन किया। जब उसने एक्सपेरिमेंट किया तो उस एक्सपेरिमेंट के कुछ ऑब्जर्वेशंस थे। ऑब्जर्वेशन आप सारी लोग जानते हो, क्लास नाइन से पढ़ते आ रहे हो कि most of the alpha particle बिना किसी डेविएशन के सीधे निकल गए। बहुत कम अल्फा पार्टिकल ऐसे थे जो किसी एक पर्टिकुलर एंगल पे डिफ्लेक्ट हुए, बहुत छोटे एंगल पे, और बहुत ही कम अल्फा पार्टिकल, कुछ लोग बोलते हैं दस हजार में से एक, कोई कहता है अठारह हजार में से एक, कोई कहता है बीस हजार में से एक, डेटा मत याद रखो, लेकिन बहुत ही कम अल्फा पार्टिकल ऐसे थे जो जिस रास्ते पे गए थे उसी रास्ते पे वापस आगे, मतलब एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन कितना हो गया बेटा एक सौ अस्सी डिग्री का। लेकिन ऐसे जो अल्फा पार्टिकल थे वो बहुत ही कम थे। इन ऑब्जर्वेशन के बेसिस पे उसने अपना एक कंक्लूजन निकाला। उसने कहा कि क्योंकि most of the alpha particle बिना किसी डेविएशन के आगे निकल गए, इसका मतलब जो most of the atom space है एटम के अंदर वो कैसा है, बिल्कुल खाली है। कुछ अल्फा पार्टिकल डिफ्लेक्ट हुए, अल्फा पार्टिकल पे चार्ज होता है पॉजिटिव, उनको डिफ्लेक्ट किया, उनके रास्ते में पॉजिटिव चार्ज आया, उसकी वजह से वो अल्फा पार्टिकल डिफ्लेक्ट हुए होंगे। तो कहता है कि जो एटम का पॉजिटिव चार्ज है, एटम का जो मास है, वो एक बहुत ही छोटी सी जगह पे रुका हुआ है, और वो जो बहुत सी छोटी सी जगह है उसको उसने नाम दिया न्यूक्लियस। क्या बोला उसको? न्यूक्लियस नाम दिया, आप सारे लोग जानते ही हो। और कहता है कि जो न्यूक्लियस का वॉल्यूम होता है वो एटम के वॉल्यूम के कंपैरिजन में नेग्लिजिबल होता है। बेटा एटम की जो रेडियस होती है वो ten to the power minus ten metre की ऑर्डर होती है, लेकिन जो न्यूक्लियस का रेडियस होता है वो ten to the power minus fifteen metre के ऑर्डर का होता है। ये चीज उसने बोली। अब क्योंकि ये जो रदरफोर्ड का एटॉमिक मॉडल था ये जो मैक्सवेल थ्योरी है उसको उसके अकॉर्डिंग नहीं था, और ये एटम की स्टेबिलिटी को स्टेबल को एक्सप्लेन नहीं कर पाता। अब आप बोलोगे सर कैसे नहीं कर पा रहा? इसने जो आपका मैक्सवेल था उसने बोला कि अगर कोई चार्ज पार्टिकल अंडर एक्सेलरेशन होता है तो वो रेडिएशन एमिट करता है। अब सारी दुनिया जानती है कि जब इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के चारों तरफ घूमता है तो उसकी वेलोसिटी चेंज हो रही है, मतलब वो अंडर एक्सेलरेशन है, तो वो भी एनर्जी एमिट करेगा, एनर्जी एमिट करेगा करेगा करेगा, तो न्यूक्लियस के नजदीक आता जाएगा आता जाएगा आता जाएगा। एक दिन ऐसा आएगा जिस दिन ये जो आपका इलेक्ट्रॉन होगा उसका मिलन हो जाएगा किसके साथ? न्यूक्लियस के साथ, न्यूक्लियस में कोलैप्स कर जाएगा। अगर ऐसा हो तो आपका एटम स्टेबल नहीं होगा, लेकिन हम लोग सब जानते हैं कि ऐसा नहीं होता। क्यों नहीं होता उसको रदरफोर्ड एक्सप्लेन नहीं कर पाता। ये ये भी नहीं समझा पाता कि न्यूक्लियस के चारों तरफ जो इलेक्ट्रॉन है उनका डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह का होता है, किस तरह से इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के चारों तरफ रिवॉल्व करते हैं, कौन से शेल में कौन सी ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करते हैं, इसके बारे में भी कोई इंफॉर्मेशन जो रदरफोर्ड का एटॉमिक मॉडल था उसमें नहीं दी हुई थी। इस वजह से ये फेल हो गया।
ठीक, अब इसके बाद आता है आपका बोर एटॉमिक मॉडल। लेकिन बोर एटॉमिक मॉडल डिजाइन होने से पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फिनोमिना है जो हमें पढ़ना है, और वो है dual nature of electromagnetic radiation. बेटा सबसे पहली बात आती है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन किसको बोला जाता है? ऐसी रेडिएशन जिसमें दो कंपोनेंट हो, कौन कौन से? First one is your electric component, second one is your magnetic component. ये दोनों कंपोनेंट एक दूसरे के प्रोपोर्शनल होने, एक दूसरे के परपेंडिकुलर होने चाहिए, और ये डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन के भी परपेंडिकुलर होते हैं। ऐसी जो रेडिएशन होती है उसको नाम दिया जाता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। पता है इसकी प्रॉपर्टीज क्या होती हैं? कि ये वैक्यूम में भी प्रोपोगेट कर सकती हैं और स्पीड ऑफ लाइट से प्रोपोगेट करती हैं। इनकी खास बात यह होती है कि इनको प्रोपोगेट करने के लिए किसी मीडियम की जरूरत नहीं होती। इसमें तीन चीजें प्रेजेंट होती है। First one is electric field, second one is your magnetic field and third one is direction of propagation. और ये तीनों चीजें एक दूसरे के परपेंडिकुलर होती है। मेरी बात समझ में आ रही है? अगर नेचर में जितनी भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस प्रेजेंट हैं, अगर आप उनको एक पर्टिकुलर ऑर्डर में अरेंज कर दो, क्या करो आप उनको एक पर्टिकुलर ऑर्डर में, वो ऑर्डर किसका हो सकता है? फ्रीक्वेंसी का हो सकता है, वो ऑर्डर वेवलेंथ का हो सकता है। तो जो पर्टिकुलर अरेंजमेंट बनेगा बेटा उसको क्या नाम दिया जाता है? That one is known as electromagnetic spectrum. क्या बोला जाता है उसको? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम। आपके सामने बना हुआ है, गामा रेज, एक्स रेज, यूवी, बीच में आएगा विजिबल रीजन, फिर उसके बाद आईआर, माइक्रोवेव, माइक्रोवेव और उसके बाद आपका आता है रेडियो वेव्स। ये आपको ऑर्डर पता होना चाहिए क्योंकि इस पे क्वेश्चन पूछा जाता है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किसकी फ्रीक्वेंसी का ऑर्डर क्या है, वेवलेंथ का ऑर्डर क्या है, ठीक है ना। तो ये चीज आपको यहां पर पता होनी चाहिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम के। अब इसके बाद क्योंकि ड्यूल नेचर की हम लोग बात कर रहे हैं, तो ड्यूल नेचर का मतलब दो तरह का नेचर, वेव नेचर और पार्टिकल नेचर। वेव नेचर से रिलेटेड कुछ छोटी छोटी चीजें हैं जो आपको याद रखनी है। पहला है वेवलेंथ। सब लोग जानते हैं कि एक वेव है, वेव में ये जो ट्रफ और क्रेस्ट होते हैं इनके बीच की डिस्टेंस को क्या कह सकते हो बेटा आप? वेवलेंथ कह सकते हो, है ना। चाहे ये कह दो या फिर ये कह दो, क्लियर। दूसरी चीज आती है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी को हम लोग म्यू से दिखाते हैं, वेवलेंथ लैम्डा होती है, है ना। ये जो आपकी फ्रीक्वेंसी है वो क्या होती है? कहता है कि एक, एक वेवलेंथ कंप्लीट करने में किसी भी वेव को जितना, जितना एक सेकंड में जितनी टाइम लगे, amount of time a wave takes to travel one wavelength measured in seconds. Alright, frequency नहीं है बेटा, यहां पर जो ये लिखा है, ये जो डेफिनेशन है ये बेटा टाइम पीरियड की लिखी है, ठीक है। ये डेफिनेशन किसकी है? टाइम पीरियड की लिखी है। फ्रीक्वेंसी की डेफिनेशन आपके सामने ये लिखी हुई। फ्रीक्वेंसी क्या है बेटा? कि number of cycle per second, एक सेकंड में आपकी वेव कितने साइकिल कंप्लीट कर सकती है उसको फ्रीक्वेंसी बोला जाता है। इसकी यूनिट सेकंड इनवर्स हो सकती है या फिर हर्ट्ज भी हो सकती है। इसके बाद यहां पर लिखा है बेटा टाइम पीरियड, एक वेव कंप्लीट करने में जितना टाइम लगेगा, एक ऑसिलेशन कंप्लीट करने में जितना टाइम लगता है यहां से यहां तक, उस टाइम को बोला जाता है बेटा क्या? टाइम पीरियड, है ना। और वेलोसिटी हम सब लोग जानते ही हैं। इंपॉर्टेंट चीज होता है यहां पर एक रिलेशन होता है, वो इंपॉर्टेंट है, mu is equal to C upon lambda.
ठीक है, ये जो सी है स्पीड है, स्पीड ऑफ लाइट से ट्रेवल करती है, हम सब लोग जानते हैं। म्यू हो गया आपका फ्रीक्वेंसी और लैम्डा हो गया आपका वेवलेंथ। इस फॉर्मूले पे क्वेश्चन यहां से बनते हैं। एक होता है वेव नंबर, वेव नंबर को हम लोग म्यू बार से दिखाते हैं, और बेटा वेव नंबर का फॉर्मूला भी इंपॉर्टेंट है, क्या होता है, वन अपॉन लैम्डा। तो ये कुछ एक दो फॉर्मूले हैं जिन पे आप ध्यान रख सकते हैं। और एक फ्रीक्वेंसी और टाइम पीरियड का फॉर्मूला होता है, उसको भी आप ध्यान रखें, mu is equal to one by T. Alright, तो ये बात होगी वेव से रिलेटेड कुछ छोटी छोटी डेफिनेशन की। इन फॉर्मूले पे डायरेक्ट क्वेश्चन आपको मिल सकता है। अच्छा, जब वेव नेचर हम लोगों ने देख ली, अब हम लोग बात कर लेते हैं किसकी, पार्टिकल नेचर की। बेटा कुछ चीजें ऐसी हैं जिनको आपकी वेव नेचर एक्सप्लेन नहीं कर पाती, इसी वजह से जरूरत पड़ती है किसकी, पार्टिकल नेचर की। कौन कौन सी चीजें हैं बेटा? पहली है black body radiation, photo electric effect, variation of heat capacity of solid with temperature, और लास्ट वाली है हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं किसको, ब्लैक बॉडी रेडिएशन को। क्या होता है ब्लैक बॉडी? बेटा एक ऐसी आइडियल बॉडी होती है जिसको आप जो भी रेडिएशन दो, जिस भी फ्रीक्वेंसी की रेडिएशन दो, सबको ऑब्जर्व कर लेगी, और जिस दिन टाइम आएगा सबको वापस क्या कर सकती है, एमिट भी कर सकती है। इस तरह की रेडिएशन को हम कहते हैं black body radiation. Alright, एक ग्राफ आपके सामने है बेटा, इंटेंसिटी और वेवलेंथ का ग्राफ होता है ब्लैक बॉडी रेडिएशन के लिए। ये जो ग्राफ है इस पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इस ग्राफ का एक्सप्लेनेशन आपको कभी भी वेव नेचर के अकॉर्डिंग नहीं मिलेगा, ठीक है, और इसको एक्सप्लेन वेव नेचर से नहीं किया जा सकता, इसी वजह से किसकी जरूरत पड़ी है यहां पर, पार्टिकल नेचर की। ऑलराइट, पार्टिकल नेचर में एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, वो है प्लांक्स क्वांटम थ्योरी। बेटा यहां से भी न्यूमेरिकल पूछा जाता है। प्लांक्स क्वांटम थ्योरी, प्लांक ने क्या कहा? प्लांक भाई साहब का एक बहुत ही सिंपल सा फंडा था। उन्होंने कहा, उनका यह कहना था कि जो आपका पार्टिकल होता है या फिर कोई भी एटम या फिर मॉलिक्यूल होता है, वो एनर्जी एमिट या फिर एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा, लेकिन कॉन्टिन्यूअस एब्जॉर्प्शन या कॉन्टिन्यूअस एमिशन नहीं होता। एनर्जी का एब्जॉर्प्शन या फिर एमिशन छोटे छोटे एनर्जी के पैकेट्स की फॉर्म में होता है, और वो जो एनर्जी के सबसे छोटा पैकेट होता है उसको उसने नाम दिया था क्वांटम। अगर आप लाइट यूज करो तो जो लाइट का क्वांटम है बेटा उसको बोला जाता है फोटोन। क्या बोला जाता है उसको? फोटोन, ठीक है। और इसने ये भी बोला कि जो बेटा फोटोन की एनर्जी होती है, फोटोन की एनर्जी होती है, हम सब लोग जानते हैं, बताइए किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है? फॉर्मूला क्या लिखते हैं हम? H nu, H C by lambda. यहां पर जो एच है उसको क्या कहा जाता है? प्लैंक्स। ये चीज आपको पता है क्या बेटा? हाँ ना बोलना पड़ेगा। क्या ये चीज क्लियर है आप लोगों को यहां तक? एनर्जी ऑफ फोटोन का फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, इस पे क्वेश्चन बन सकता है। इसके बाद जो सेकंड चीज आती है वो है आपका फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, ये भी बहुत ही आसान चीज है। देखो क्या किया फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में, आपने क्या किया, एक मेटल की सरफेस ली है, ठीक है, और इस मेटल की सरफेस के ऊपर आपने क्या किया, बोम्बार्ड करवाया किसको, लाइट को। लाइट की रेज इंसिडेंट करी। आप अगर लाइट की फ्रीक्वेंसी आपने कम ली तो आपने देखा कि सर्किट कंप्लीट नहीं था, लेकिन जैसे जैसे आप लाइट की फ्रीक्वेंसी बढ़ाते जाए, आपने एक चीज नोटिस करी कि एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे सर्किट कंप्लीट हुआ और आपको इस एमीटर में डिफ्लेक्शन दिखा। आपने सोचा कि यह सर्किट तभी कंप्लीट हो सकता है जब कोई पार्टिकल इधर से इधर की तरफ आया हो, इसको हिट किया हो और उसकी वजह से सर्किट कंप्लीट हो। ठीक है, इसका मतलब उस पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे होता क्या है एक्चुअली, उस फ्रीक्वेंसी पे ये जो मेटल है, मेटल का जो एटम है वो इलेक्ट्रॉन को क्या कर देता है, इजेक्ट कर देता है। मेटल की सरफेस से इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाता है और किसी भी मेटल की सरफेस से इलेक्ट्रॉन का बाहर आना, इसी को हम लोग बोलते हैं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। क्लियर? लेकिन ये हर फ्रीक्वेंसी पे नहीं होगा, एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी रिक्वायर्ड होती है और वो जो मिनिमम फ्रीक्वेंसी होती है उसको नाम दिया जाता है थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। तो अगर आपने जो फ्रीक्वेंसी ऊपर से लाइट की डाली है वो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज्यादा है तो आपका इलेक्ट्रॉन इस मेटल की सरफेस से बाहर आ जाएगा और इस फिनोमेना को नाम दे दिया जाता है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। मेरी बात समझ रहे हो? और जो इलेक्ट्रॉन यहां से बाहर आया है बेटा उसको क्या बोला जाता है, फोटो इलेक्ट्रॉन। क्लियर? अब यहां पर कुछ बढ़िया इसके ऑब्जर्वेशन भी थे। ऑब्जर्वेशन ये था कि जैसे ही आप लाइट डालोगे वैसे इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाएगा। लाइट डालने में और इलेक्ट्रॉन के बाहर आने में कोई टाइम लैग नहीं होता। ऐसे नहीं होता कि ये जो फोटोन था आपका जाके उस इलेक्ट्रॉन को हिट किया, इलेक्ट्रॉन बोले कि भाई अभी थोड़ा रुकना यार, चाय पानी पी के चलते हैं, ऐसे नहीं होता। जैसे ही उसको हिट करेगा वैसे ही आपका जो इलेक्ट्रॉन होगा मेटल की सरफेस से बाहर आ जाएगा। तो minimum frequency threshold frequency required होती है। अब बात यह आती है कि सर ज्यादा फोटोन कब बाहर निकलेंगे, तो इसने कहा कि जो नंबर ऑफ फोटोन इलेक्ट्रॉन होता है बेटा, it is directly proportional to किसके, इंटेंसिटी ऑफ लाइट के। लाइट का इंटेंसिटी जितना ज्यादा होगा यहां से उतने ही ज्यादा इलेक्ट्रॉन बाहर आएंगे। क्लियर? और ये भी कहा, उससे पूछा किसी ने कि एक बात बताओ सर, काइनेटिक एनर्जी का क्या होगा इलेक्ट्रॉन की, तो उसने कहा कि काइनेटिक एनर्जी जो फोटो होती है वो डायरेक्टली, काइनेटिक एनर्जी जो फोटो इलेक्ट्रॉन की होती है that is directly proportional to the frequency of light. यहां पर जितनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी की लाइट डालोगे उतनी ही ज्यादा काइनेटिक एनर्जी वाला इलेक्ट्रॉन यहां से इजेक्ट होगा। ये सारे क्या हैं इसके ऑब्जर्वेशन, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। इसका जो एक्सप्लेनेशन है वो किसने दिया था, आइंस्टाइन ने। किसने दिया था इसका एक्सप्लेनेशन? आइंस्टाइन ने। क्या कहा इसने? इसने कहा कि जो टोटल एनर्जी होती है एच न्यू जो आपने लाइट की डाली है, वो टोटल एनर्जी दो काम करेगी। क्या क्या? पहला तो इस मेटल की सरफेस से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालेगी। जितनी एनर्जी मेटल की सरफेस से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने में चाहिए बेटा उसको क्या कहते हैं हम, that is known as threshold energy. क्या कहा जाता है उसको? थ्रेशोल्ड एनर्जी, या फिर आप उसको क्या कह सकते हो, वर्क फंक्शन भी कह सकते हो। मेरी बात समझ रहे हो?
पहला काम तो जो आपने टोटल एनर्जी दी है वो ये करेगी। अगर मान लो थोड़ी बहुत एनर्जी बच भी गई तो वो जो एनर्जी होती है वो उसकी काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है। तो H nu is equal to H nu naught plus half of M V square. ये तो आप जानते ही हो, half of M V square क्या है, काइनेटिक एनर्जी। ठीक है, ये जो न्यू है ये क्या है, ये इस लाइट का फ्रीक्वेंसी है जो आपने इधर से डाला है। न्यू नोट क्या है, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है। एच न्यू नोट को क्या बोलूंगा, थ्रेशोल्ड एनर्जी या फिर वर्क फंक्शन। तो total energy is equal to threshold energy plus kinetic energy. ये एक्सप्लेनेशन किसने दिया था, आइंस्टाइन। क्लियर है आपको, मेरी बात समझ में आई क्या? बहुत ही बढ़िया। देखो बेटा, इसके जो नोट्स होंगे, एक चीज और सुन लो, इसके जो नोट्स हैं वो आपको अपनी एप्लीकेशन पे मिल जाएंगे, ऐप पे मिल जाएंगे। वहां पर आप सर्च कीजिए माइंड मैप सीरीज, बिल्कुल फ्रीली अवेलेबल है, कोई दिक्कत नहीं है, सब्सक्रिप्शन वगैरह लेने का कोई पंगा नहीं है। ठीक है, अच्छा, अब उसके बाद एक बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है, वो है स्पेक्ट्रम। स्पेक्ट्रम क्या होता है बेटा, जैसे देखो आप लोगों ने छोटी क्लासेस में पढ़ा है कि अगर आप व्हाइट लाइट को किसी प्रिज्म के थ्रू पास करो तो जो लाइट होती है वो सेवन डिफरेंट कलर में स्प्लिट हो जाती है। ये जो कलर होते हैं ये किसी फोटोग्राफिक फिल्म पे आपको मिलते हैं। तो इस लाइट ने इस फिल्म पे जो इंप्रेशन प्रोड्यूस किया है that is known as spectrum. इसमें ये जो वेवलेंथ है ना, ये एक पर्टिकुलर, इसमें जितनी भी ये रेडिएशन है ये एक पर्टिकुलर वेवलेंथ के अकॉर्डिंग आपने जमा रखी होती है। ऑलराइट, तो ये स्पेक्ट्रम है। अब ये जो स्पेक्ट्रम होता है ना बेटा, दो तरह का हो सकता है, एक होता है कॉन्टिन्यूअस, दूसरा हो सकता है डिसकॉन्टिन्यूअस। कॉन्टिन्यूअस में क्या होगा कि एक पर्टिकुलर रेंज में सारी तरह की फ्रीक्वेंसी प्रेजेंट होंगी, है ना। और डिसकॉन्टिन्यूअस में क्या होगा, बीच में एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी की वेवलेंथ नहीं है, की रेडिएशन नहीं है। यहां पर देखो डिसकॉन्टिन्यूटी आ गई है, मेरी बात समझ रहे हो। यहां पर देखो सारे कलर एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, एक कलर दूसरे में मर्ज हो रहा है, दूसरा तीसरे में, तीसरा चौथे में, कहीं पर भी डिसकॉन्टिन्यूटी नहीं है। यहां पर डिसकॉन्टिन्यूटी आ गई है, तो इसको बोला जाता है डिसकॉन्टिन्यूअस। ये है आपका कॉन्टिन्यूअस। बेटा आपका जो डिसकॉन्टिन्यूअस स्पेक्ट्रम होता है वो दो तरह का होता है, एक होता है एमिशन लाइन स्पेक्ट्रम और दूसरा होता है अब्जॉर्प्शन लाइन स्पेक्ट्रम। जो काम की चीज है हमारे वो ये है कि एमिशन लाइन स्पेक्ट्रम में आप देख रहे हो पीछे जो बैकग्राउंड है कैसा है, डार्क बैकग्राउंड, और इसके ऊपर जो लाइंस दिखती हैं वो कैसी होती हैं, ब्राइट लाइंस। ये इंपॉर्टेंट है, बैकग्राउंड डार्क होगा, लाइंस दिखेगी ब्राइट। इस केस में क्या होगा, उल्टा होगा, बैकग्राउंड है आपका लाइट, ब्राइट बैकग्राउंड है, और उसमें जो लाइंस दिख रही हैं कैसी हैं, डार्क लाइंस हैं। ठीक है, तो ये चीज इंपॉर्टेंट है, ये दोनों में डिफरेंस भी है, आपको ध्यान रखना है, एमिशन और एब्जॉर्प्शन जस्ट एक दूसरे का ऑपोजिट। और यहीं से स्पेक्ट्रम में बात आती है किसकी, हाइड्रोजन के स्पेक्ट्रम की। बेटा हाइड्रोजन का जो स्पेक्ट्रम होता है वो कैसा होता है, एमिशन लाइन स्पेक्ट्रम होता है। और हाइड्रोजन के स्पेक्ट्रम में बहुत सारी सीरीज भी आपको मिलती हैं, Lyman series, Balmer series, Paschen, Brackett, Pfund, Humphrey. इस सीरीज में जो लाइंस हैं उन लाइंस का वेवलेंथ निकालने का एक फॉर्मूला होता है, मेरे हिसाब से आप लोगों को याद होगा, one upon lambda is equal to R Z square, one upon N one square minus one upon N two square. ये फॉर्मूला होता था।
आर की वैल्यू 109677 अगर आप यूज करोगे तो ये आपको सेंटीमीटर इनवर्स में मिलेगा। और ये जो वैल्यू है आर का, इसको बोला जाता है, इसको आर को कहा जाता है रिडबर्ग्स कॉन्स्टेंट। क्या कहा जाता है बेटा? रिडबर्ग्स कॉन्स्टेंट, है ना। ये फॉर्मूला है, इस पे क्वेश्चन बनता है। One upon lambda is equal to R Z square one upon N one square minus one upon N two square, ठीक है। यहां पर एक चीज आप ध्यान रखो हमेशा, ये N one square minus N two square, N two का जो वैल्यू होगा बेटा वो हमेशा बड़ा होगा किससे? एन वन से। मान लो इलेक्ट्रॉन फोर्थ ऑर्बिट से फर्स्ट ऑर्बिट में आ रहा है, इसका मतलब एन टू का वैल्यू फोर हो गया, एन वन का वैल्यू, है ना। तो इलेक्ट्रॉन का ये जो मूवमेंट है इसके अकॉर्डिंग डिफरेंट डिफरेंट सीरीज की लाइंस होती है, लाइमन, बामर, पाश्चन, ब्रैकेट, फंड। में इंपॉर्टेंट ये है कि जो आपकी लाइमन बामर सीरीज होती है बेटा, ये होती है विजिबल रीजन, है ना। और ये जो आपकी लाइमन होती है ये किसमें होती है? अल्ट्रावायलेट रीजन। और इसके बाद वाली जितनी भी सीरीज होती है सारी की सारी किसमें होती है? इंफ्रारेड रीजन। तो कई बार इस पे भी आपसे क्वेश्चन वो क्लियर है, ऑलराइट। तो इस फॉर्मूले पे क्वेश्चन आपको दिए जा सकते हैं। फिर उसके बाद आता है आपका बोर एटॉमिक मॉडल। देखो ये बहुत ही सिंपल था। बोर ने क्या किया, बोर का एक चीज कहनी थी कि इलेक्ट्रॉन जब न्यूक्लियस के चारों तरफ घूमता है तो एक पर्टिकुलर ऑर्बिट में घूमते हुए कभी भी वो एनर्जी एमिट नहीं करता। वो एनर्जी का एमिशन या फिर एनर्जी का अब्जॉर्प्शन तभी करेगा जब वो एक से दूसरे ऑर्बिट में जाएगा, है ना, जब वो उसका ट्रांजिशन होगा। और वो उसने जो उसके पोस्टुलेट थे उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट पोस्टुलेट है बेटा वो ये वाला है। उसने कहा कि जो एंगुलर मोमेंटम होता है किसी भी इलेक्ट्रॉन का वो h अपॉन टू पाई का एक इंटीग्रल मल्टीपल होता है। यह है एंगुलर मोमेंटम एमबीआर, इसका वैल्यू होगा N H upon two pi, मतलब एन का जो वैल्यू है वन टू थ्री फोर ऐसे हो सकता है। ये यहां पर इंपॉर्टेंट चीज। फिर उसने अपने बेसिस पे कुछ कैलकुलेशंस करी और उन कैलकुलेशंस के बाद उसने डिफरेंट डिफरेंट चीजों को सामने रखा। ये जो आपके सामने फॉर्मूले लिखे हैं ये ten to the power six है बेटा। ये जो फॉर्मूले लिखे हैं इन फॉर्मूलों पे क्वेश्चन पूछा जाता है। पहला, एनथ ऑर्बिट की अगर आपको रेडियस निकालनी है तो point five two nine into N square by Z angstrom में आएगा। एन वो चीज है जिस ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन घूम रहा है, और जो आपका जेड होता है बेटा, ये जेड क्या हो जाएगा, एटॉमिक नंबर आएगा। आप मेरी बात समझ रहे हो क्या? Vn velocity of nth orbit, अगर आपका इलेक्ट्रॉन nth ऑर्बिट में घूम रहा है तो उसकी वेलोसिटी का फॉर्मूला ये होता है 2.19 into ten to the power six into Z by N, unit हो जाएगी इसकी मीटर पर सेकेंड। और अगर आपकी एनर्जी निकालनी हो तो बेटा ये एनर्जी है minus three point six into Z square by N square electron volt per atom. और अगर आप इस इलेक्ट्रॉन वोल्ट को कन्वर्ट करना चाहते हो जूल में तो आप इसको इस फैक्टर से मल्टीप्लाई कर सकते हो। इलेक्ट्रॉन वोल्ट और जूल में ये रिलेशन होता है।
ठीक है, ये फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए। अब ये कुछ चीजें ऐसी थी जिनको बोर एटॉमिक मॉडल नहीं समझा पाया। हम लोग ये पढ़ते हैं कि बोर का जो एटॉमिक मॉडल होता है वो सिर्फ और सिर्फ सिंगल इलेक्ट्रॉन स्पीसीज के लिए एप्लीकेबल होता है ना, एक इलेक्ट्रॉन होगा उनके लिए एप्लीकेबल होगा। वो जीमैन इफेक्ट को भी नहीं बताया। जीमैन इफेक्ट मतलब ये जो स्पेक्ट्रल लाइन होती है ना, अगर आप इनको मैग्नेटिक फील्ड में रखो तो मैग्नेटिक फील्ड में स्पेक्ट्रल लाइन स्प्लिट कर जाती है। स्प्लिट क्यों हुई इसका जवाब आपके उसके पास नहीं था। ये जो स्प्लिटिंग है इसको बोला जाता है जीमैन इफेक्ट। और वो स्टार्क इफेक्ट को भी नहीं समझा पाया। बेटा स्टार्क इफेक्ट क्या होता है, ये जो स्पेक्ट्रल लाइंस होती हैं ये इलेक्ट्रिक फील्ड की प्रेजेंस में स्प्लिट कर जाती हैं, तो ऐसा एक्सप्लेनेशन भी उसके पास नहीं था। ठीक है, और वो स्पेक्ट्रल लाइन को जब देखा गया हाई रिजॉल्विंग स्पेक्ट्रोस्कोप से तो पता चला कि यार ये एक लाइन नहीं है, है ना, ये दो तीन लाइन है जो बिल्कुल पास पास में है, तो बोला गया डबलेट या फिर ट्रिपलेट। इस बात का जवाब भी बोर के पास नहीं था। सबसे इंपॉर्टेंट ये चीज कि वो तो हाइजेनबर्ग का अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल है उसको वायलेट करता है ना। तो ये सारी चीजें मिलके इसकी लिमिटेशन बनी और इस वजह से ये फेल हो गया। जब ये फेल हुआ तो फिर उसके बाद बात आई क्वांटम मैकेनिकल मॉडल की। लेकिन क्वांटम मैकेनिकल मॉडल पढ़ने से पहले हम लोगों को बात करनी है किसकी, de Broglie, dual nature of matter. ये भाई साहब हैं लुइस डी ब्रोगली, साइंटिस्ट हैं। इन्होंने कहा कि यार जैसे आपकी electromagnetic radiation dual nature show करती है, वैसे कोई भी जो पार्टिकल होगा, मटेरियल पार्टिकल जो रिवॉल्विंग है, उसकी भी ड्यूअल नेचर होगी, पार्टिकल नेचर भी शो करेगा और वेव नेचर भी। अभी तक इलेक्ट्रॉन को पार्टिकल माना जा रहा था और इसने एक अलग ही जंग छेड़ दी। ये कहता है कि इलेक्ट्रॉन जो होगा उसका वेव नेचर भी प्रेजेंट होगा। ठीक है, और इसने कुछ कैलकुलेशंस करी, उसके अकॉर्डिंग उसने उस वेवलेंथ का फॉर्मूला भी दिया जो किसी भी पार्टिकल के साथ एसोसिएट होती है, और उस वेवलेंथ को नाम दिया जाता है डी ब्रोगली वेवलेंथ। क्या बोला जाता है? De Broglie wavelength. आपको मेरी बात समझ में आ रही है बेटा? क्या बोलते हैं उसको? De Broglie wavelength. लेकिन इंपॉर्टेंट चीज ये थी कि ये सिर्फ और सिर्फ माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स के लिए ही एप्लीकेबल था। बेटा जो डी ब्रोगली वेवलेंथ का फॉर्मूला है वो ये होता है, lambda is equal to h upon p या फिर lambda is equal to h upon m v. यहां पर p है आपका मोमेंटम, m है मास और v है वेलोसिटी। इसकी डिफरेंट फॉर्म्स भी हो सकती है, h upon under root two m kinetic energy, ये भी लिख सकते हो। और अगर आपका कोई चार्ज पार्टिकल है उस केस में आप लैम्डा का formula h upon under root two m q v भी लिख सकते हो। ठीक है, यहां पर m आपका मास है, q आपका चार्ज है और v जो है वो पोटेंशियल है बेटा, वेलोसिटी नहीं है इस फॉर्म में। V क्या है? वेलोसिटी नहीं है, क्या है? पोटेंशियल। ठीक है, और बेटा q क्या है? चार्ज है। तो किसी भी चार्ज पार्टिकल का अगर आपको वेवलेंथ निकालना हो, डी ब्रोगली वेवलेंथ, तो वो आप इस तरीके से निकाल सकते हैं। ठीक है, ये इस केस में इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं जो आपको याद रखने हैं।
के साथ साथ एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज जिसका नाम है हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, ठीक है। ये जो अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल है ये क्या कहता है, इसका ये कहना था कि आप किसी भी माइक्रोस्कोपिक मूविंग पार्टिकल का पोजीशन और उसका मोमेंटम दोनों एक साथ कभी भी पता नहीं लगा सकते। 100% एक्यूरेसी से दोनों चीजें कभी भी मेजर नहीं की जा सकती, उनमें कुछ ना कुछ अनसर्टेनिटी जरूर रहेगी। और वो जो अनसर्टेनिटी थी उसका उसने फॉर्मूला भी लिख दिया कि del x into del p greater than h upon four pi. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला था, यही पॉइंट ऑफ व्यू से काफी क्वेश्चन इस पे पूछे जाते हैं। यहाँ पर बेटा डेल एक्स क्या है, अनसर्टेनिटी इन पोजीशन, और डेल पी क्या है, अनसर्टेनिटी इन मोमेंटम, ठीक है। आप इस फॉर्मूले को ऐसे भी लिख सकते हो, greater than equals to h upon four pi m, ये इस तरीके से भी बन सकता है ना। यहाँ पर जो डेल we है वो क्या हो जाएगा, अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी, ठीक है। और सबसे बड़ी चीज ये थी कि ये भी सिग्निफिकेंट था सिर्फ और सिर्फ किसके लिए, माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स के लिए, जैसे आपका इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, अल्फा पार्टिकल, इनके लिए सिग्निफिकेंट। इसके अलावा जो पार्टिकल होते हैं जैसे हम हो गए, क्रिकेट की बॉल, गोल्फ बॉल, इन पे आप हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल नहीं लगाते। जो बहुत ही छोटे पार्टिकल होते हैं सिर्फ उन्हीं पे हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल लग सकता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ये, इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा, uncertainty in position, uncertainty in momentum, uncertainty in velocity. यहां पर जो एम होता है बेटा मास होता है, ध्यान देना इस फॉर्मूले में मास को केजी में रखना है अगर आपको कैलकुलेशन ऐसा यूनिट में करनी है। गलती हो जाती है क्योंकि हम लोग मास को जनरली ग्राम में लिख देते हैं, ठीक है। और अब इसके बाद आया आपका सबसे last but not the least, quantum mechanical model. ये जो क्वांटम मैकेनिकल मॉडल था बेटा, ये पहला मॉडल था जो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन की wave nature plus particle nature दोनों को कंसीडर करता है। ये किसने डिजाइन किया था, श्रोडिंगर ने, ठीक है, एरविन श्रोडिंगर इसका नाम था। और उसने इलेक्ट्रॉन की जो मोमेंट, इलेक्ट्रॉन की जो मूवमेंट है, इलेक्ट्रॉन को एक थ्री डायमेंशनल वेव की तरह कंसीडर किया और एक इक्वेशन दी जिसको श्रोडिंगर वेव इक्वेशन भी बोला जाता है। वो जो इक्वेशन थी बेटा मैं आपके सामने लिखने जा रहा हूं, देखना इस इक्वेशन को देख के घबराने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है। देखना जरा, del square psi upon del x square, del square psi upon del y square, del square psi upon del z square plus eight pi square m upon h square E minus V into psi is equal to zero. ये थी आपकी श्रोडिंगर वेव इक्वेशन। यहां पर जो साई है बेटा उसको क्या बोला जाता है, वेव फंक्शन बोला जाता है। क्या बोला जाता है उसको, वेव फंक्शन बोला जाता है। इसमें जो बेटा एक्स वाई जेड आ रहे हैं, ये एक्स वाई जेड क्या है, these are the coordinates of electron. ये क्या है बेटा, इलेक्ट्रॉन के कोऑर्डिनेट्स हैं। एम इलेक्ट्रॉन का मास है, E is the total energy. E क्या है बेटा, टोटल एनर्जी है। और जो वी लिखा है बेटा जी, V is your potential energy. V कौन सी एनर्जी है, पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है।
आप चाहो तो इसको शॉर्ट फॉर्म में H cap psi is equal to E psi भी लिख सकते हो। ध्यान देना साई से साई उड़ा मत देना, कुछ लोग उड़ा देते हैं, है ना। ये जो यहाँ पर आपने एच कैप लिखा है बेटा, this is known as Hamiltonian operator. बेटा इसको क्या बोला जाता है? हैमिल्टोनियन ऑपरेटर कहा जाता है ना। तो ये है आपकी श्रोडिंगर वेव इक्वेशन। यहां पर जो साई है बेटा, साई को वेव फंक्शन बोला जाता है। ये सिर्फ एक मैथमेटिकल फंक्शन है, इसका कोई फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं होता, इस बात का आपको ध्यान रखना है। ऑलराइट, और जो साई स्क्वायर होता है इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस होता है। एटम के अंदर किसी एक पर्टिकुलर पोजीशन पे आपको अगर ये पता लगाना हो कि इलेक्ट्रॉन मिलने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, तो आप उस पॉइंट पे किसकी वैल्यू निकाल लोगे? साई स्क्वायर की वैल्यू निकाल लोगे। किसी भी एटम के अंदर किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे इलेक्ट्रॉन मिलने की probability, it is directly proportional to the psi square, that's why it is known as probability density. और एटम के अंदर वो वाला पोर्शन, वो रीजन जहां पर इलेक्ट्रॉन मिलने की प्रोबेबिलिटी सबसे मैक्सिमम होती है, उस पर्टिकुलर रीजन को क्या बोला जाता है? ऑर्बिटल कहा जाता है। क्या कहा जाता है उसको? ऑर्बिटल कहा जाता है। इलेक्ट्रॉन कहां मिलेगा आपको बेटा? ऑर्बिटल में। यहां से देखो एक और चीज बहुत इंपॉर्टेंट बनती है, वो है क्वांटम नंबर्स। इसके बारे में बहुत अच्छे से आपको पता होना चाहिए बेटा। क्वांटम नंबर ना चार नंबर का सेट होता है। कितने नंबर का? चार नंबर का सेट, जो क्या बताता है? जो इलेक्ट्रॉन से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आपको बता देता है, इलेक्ट्रॉन के एड्रेस के बारे में आपको बता देता है, ठीक है। और ये कौन कौन सी होती है बेटा? सबसे पहले आता आपका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, जिसको हम लोग स्मॉल एन से दिखाते हैं। ये एक पॉजिटिव इंटीजर वैल्यू होती है, जिससे क्या पता लगता है आपको इलेक्ट्रॉन कौन से शेल में प्रेजेंट है उसका पता लगता है। आप अगर शेल पता लग गया तो उसकी एनर्जी बता सकते हो और साइज भी बता सकते हो। दो फॉर्मूले आपके सामने लिखे हैं। एक पर्टिकुलर शेल में maximum two n square electron हो सकते हैं और एन स्क्वायर ऑर्बिटल हो सकते हैं। फॉर्मूले आप डायरेक्ट याद रखो। फिर उसके बाद एजिमुथल क्वांटम नंबर आता है, जिसको एल से दिखाते हैं। इससे पता लगता है इलेक्ट्रॉन के सब शेल के बारे में। कैसे पता लगता है? देखो, अगर मान लो एल का वैल्यू जीरो हो, एल का वैल्यू कितना बेटा? जीरो है, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन आपका एस सबशेल में प्रेजेंट है। अगर आपकी एल की वैल्यू वन होती है तो इलेक्ट्रॉन पी सबशेल में है, टू है तो डी सबशेल में है, एल का वैल्यू थ्री है तो एफ सबशेल में है, फोर है तो जी एच, ऐसे चलता जाएगा, ठीक है। आप सबको पता है कि जो एस सबशेल होता है वो स्फेरिकल इन शेप होता है, जो पी होता है वो डंबल होता है, जो आपका डी होता है वो double dumbbell in shape. Yes, अच्छा जी, एक आपके सामने फॉर्मूला लिखा है कि maximum number of electron in a subshell वो होंगे two into two L plus one. ये फॉर्मूला आप याद रखें, तो ध्यान रख सकते हो। और इससे भी जो ज्यादा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है वो ये है, ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला होता है बेटा इलेक्ट्रॉन के लिए under root L into L plus one H upon pi. यहां पर जो एल होता है that is your azimuthal quantum number.
एक चीज और ध्यान रखो, एल की जो वैल्यू होती है बेटा वो जीरो से एन माइनस वन होती है। एल और एन की वैल्यू कभी भी बराबर नहीं हो सकती, जीरो से एन माइनस वन होगी, ठीक है। अच्छा, फिर उसके बाद आता आपका magnetic quantum number M। Magnetic quantum number किसको बताता है बेटा? कि इलेक्ट्रॉन जो है वो कौन से ऑर्बिटल में है, है ना। ऑर्बिटल के बारे में इंफॉर्मेशन देता है कौन? Magnetic quantum number. इसकी जो वैल्यू होती है बेटा माइनस एल से प्लस एल तक होती है, इंक्लूडिंग। यस, आपको ये पता होना चाहिए कि अगर आपका एस सबशेल है तो बेटा उसमें कितने ऑर्बिटल होते हैं? सिर्फ एक ही ऑर्बिटल है, क्योंकि उसके लिए एम की एक ही वैल्यू पॉसिबल है। पी सबशेल में तीन ऑर्बिटल होते हैं, यस, तो आपका डी सबशेल होता है उसमें पांच ऑर्बिटल्स होते हैं, और जो आपका एफ सबशेल होता है बेटा उसमें कितने ऑर्बिटल्स होते हैं? सात ऑर्बिटल, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। और सबसे लास्ट में आती है आपकी स्पिन क्वांटम नंबर, जिसको एस से दिखाया जाता है। इलेक्ट्रॉन के स्पिन के बारे में बताती है। इलेक्ट्रॉन जो है आपको पता है अपनी न्यूक्लियस के चारों तरफ भी घूमता है और साथ साथ अपनी स्पिन पे भी घूमता है। तो स्पिन पे उसका घूमना दो तरह का हो सकता है, या तो क्लॉकवाइज या फिर एंटी क्लॉकवाइज, दोनों एक दूसरे का जस्ट ऑपोजिट है। इस वजह से आपकी जो स्पिन क्वांटम नंबर की वैल्यू है वो भी बेटा दो हो सकती है, या तो प्लस हाफ या फिर माइनस हाफ। तो ये दो वैल्यूज हैं जो पॉसिबल। मेरी बात आपको समझ में आ रही है क्या? सारे लोगों को बोलना पड़ेगा बेटा, ठीक है। अच्छा, इसके बाद एक और चीज जो हमें पढ़नी है वो है एटॉमिक ऑर्बिटल्स की एनर्जी। बेटा एटॉमिक ऑर्बिटल की जो एनर्जी है उसके दो केस पढ़ेंगे। कौन कौन से? पहला केस जो हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लाइक स्पीसीज होती है। बेटा हाइड्रोजन लाइक स्पीसीज का मतलब सिंगल इलेक्ट्रॉन वाली स्पीसीज। कौन सी? सिंगल इलेक्ट्रॉन स्पीसीज, जिनमें सिर्फ और सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन होता है। ऐसे ऑर्बिटल की जो एनर्जी होती है वो सिर्फ और सिर्फ प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू पे डिपेंड करेगी। जैसे अगर मैं बात करूं one S, two S, two P, three S, three P, three D, तो देखो वन एस के लिए प्रिंसिपल टू एस की क्वांटम नंबर इससे ज्यादा है तो इसकी एनर्जी ज्यादा होगी। इन दोनों की एनर्जी सेम है, इन दोनों की एनर्जी सेम है। क्यों? क्योंकि दोनों के लिए प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू सेम है। प्रिंसिपल क्वांटम नंबर बढ़ गया, एनर्जी बढ़ जाएगी। वापस से अगर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर सेम आ गया तो एनर्जी भी। ये बात समझ में आ रही है आपको? यहां पर आप चेक कर सकते हो कि इनकी एनर्जी सेम है, तो ऐसे ऑर्बिटल जिनकी एनर्जी सेम होती है उनको डीजनरेटेड एटॉमिक ऑर्बिटल कहा जाता है। क्या कहा जाता है बेटा? डीजनरेटेड एटॉमिक ऑर्बिटल। बताइए आपको समझ में आ रहा है? क्लियर? लेकिन अगर मान लो एक इलेक्ट्रॉन नहीं है, एक से ज्यादा इलेक्ट्रॉन है, फिर क्या करेंगे? उसके लिए यूज किया जाता है एन प्लस एल रूल या फिर Bohr Bury's rule. N plus L rule क्या कहता है? जिस ऑर्बिटल के लिए एन प्लस एल की वैल्यू ज्यादा होती है उस ऑर्बिटल की एनर्जी ज्यादा है। अगर मान लो एक से ज्यादा ऑर्बिटल है जिनके लिए एन प्लस एल की वैल्यू सेम है, फिर आपको चेक करना होता है किसका? एन का वैल्यू। जिस ऑर्बिटल के लिए एन की वैल्यू ज्यादा होगी ऑर्बिटल की एनर्जी ज्यादा होगी। क्लियर?
बहुत बढ़िया बेटा। अच्छा, जब हम लोग इलेक्ट्रॉन फिल करते हैं किसी भी एटॉमिक ऑर्बिटल में तो वहां पर बेटा कुछ रूल होते हैं, हमें उन रूल्स को फॉलो करना होता है। कौन कौन से रूल हैं? तीन रूल पढ़ने होते हैं हमें, ऑफबो, पॉली और हंट्स रूल। ऑफबो रूल क्या कहता है बेटा? ऑफबो का कहना था कि सबसे पहले जिस ऑर्बिटल की एनर्जी कम है उसमें इलेक्ट्रॉन पहले जाएगा। पॉली कहता है कि एक ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन सेम स्पिन वाले आप नहीं रख सकते। और जो हंट्स है उसका कहना था कि जब आप डीजनरेट एटॉमिक ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन फिल करोगे तो सबसे पहले एक एक इलेक्ट्रॉन फिल करना है विद सेम स्पिन, और उसके बाद जब पेयरिंग करवानी है, है ना, मतलब पेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन तभी अलाउड होगी जब हर डीजनरेट ऑर्बिटल में एक एक इलेक्ट्रॉन चला गया होगा, के बाद आप चाहो तो इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग करवा सकते हो। That is your Hund's rule of maximum multiplicity. और इसी के बेसिस पे हम लोग लिखते हैं क्या, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को अगर मुझे डिफाइन करना हो तो क्या है कि it is the distribution of electrons into various shells, subshells and orbitals. Electron को मैं डिफरेंट शेल, सबशेल या फिर ऑर्बिटल में अगर डाल दूं तो जाएगा उसको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने के लिए आपको एटॉमिक ऑर्बिटल की एनर्जी का ऑर्डर पता होना चाहिए कि हम लोग ऑर्बिटल के इंक्रीजिंग ऑर्डर में ही हम लोग एनर्जी फिल करते हैं ना, एनर्जी के इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑर्बिटल में ही हम लोग इलेक्ट्रॉन फिल करते हैं। ऑलराइट, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में आप देखोगे कि जो कॉपर और क्रोमियम होता है इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एक्सेप्शनल होता है। आप पूछोगे सर कैसे? बेटा क्रोमियम का एटॉमिक नंबर 24 होता है, होना क्या चाहिए था, ये four S two three D four होना चाहिए था, बट एक्चुअली होता क्या है, four S one three D five होता है। यस बेटा, थ्री डी में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं? 10 आ सकते हैं। थ्री डी फाइव है, इसका मतलब क्या ये हाफ फिल्ड है क्या? यस, तो ऐसा इसलिए होता है बिकॉज हाफ फिल्ड ऑर्बिटल्स जो होते हैं वो ज्यादा स्टेबल होते हैं। क्या होता है? हाफ फिल्ड ऑर्बिटल्स ज्यादा स्टेबल होते हैं, इस वजह से फोर एस वाला एक इलेक्ट्रॉन इसमें ना होके थ्री डी में प्रेजेंट होता है, ये ज्यादा स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है। That's why this is the reason for this exceptional electronic. और अगर आप कॉपर की बात करोगे बेटा, कॉपर का एटॉमिक नंबर 29 होता है, और अगर आप इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखोगे four S two three D nine होना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं होता, four S one three D ten होता है। यहां पर डी में 10 इलेक्ट्रॉन है, इसका मतलब ये फुली फिल्ड कॉन्फ़िगरेशन है। ये कैसा है बेटा? फुली फिल्ड कॉन्फ़िगरेशन है। और फुली फिल्ड जो कॉन्फ़िगरेशन होता है उसकी स्टेबिलिटी भी नॉर्मल कॉन्फ़िगरेशन से ज्यादा स्टेबल।
ठीक है, वो उससे ज्यादा स्टेबल होता है। दैट्स वाई ये दो एक्सेप्शनल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, कॉपर और क्रोमियम, आपको याद रखना है। अब कोई आपसे पूछ ले कि भाई ये हाफ फिल्ड और कंप्लीटली फिल्ड ऑर्बिटल की स्टेबिलिटी क्यों ज्यादा है, दो रीजन होते हैं। First one is your exchange energy and second one is your symmetric distribution of electrons. देखो पांच ऑर्बिटल, पांचों में एक एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, तो सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन है। पांच ऑर्बिटल और पांचों में दो दो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, symmetric distribution, and you all know symmetry leads to stability. That's why जो फुली फिल्ड और हाफ फिल्ड ऑर्बिटल्स हैं वो ज्यादा स्टेबल। एक होती है एक्सचेंज एनर्जी। एक्सचेंज एनर्जी क्या होती है बेटा? जैसे देखो ये डीजनरेट ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, तो डीजनरेट ऑर्बिटल में जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं जिनका स्पिन सेम होता है वो अपनी पोजीशन दूसरे इलेक्ट्रॉन के साथ एक्सचेंज कर सकते हैं। जब ऐसा एक्सचेंज होता है तो उसमें कुछ एनर्जी रिलीज होती है, जो एनर्जी रिलीज हुई है उसी को बोला जाता है एक्सचेंज। तो ये एक्सचेंज एनर्जी जितनी ज्यादा होगी उतना हमारे लिए अच्छा है, क्योंकि एनर्जी जितनी कम स्टेबिलिटी उतनी ही ज्यादा होती है। तो ये रीजन होता है हाफ फिल्ड और फुली फिल्ड एटॉमिक ऑर्बिटल की स्टेबिलिटी का। का मतलब ये हो गया कि हाफ फिल्ड और फुली फिल्ड में जो आपकी एक्सचेंज एनर्जी की वैल्यू है वो बहुत ही हाई होती है। क्लियर है ये चीज? बहुत बढ़िया बेटा। तो बस इसी के साथ आज का जो सेशन है कि हमने लगभग 40 मिनट में सेशन को कंप्लीट किया है। फिर मैं बोल देता हूं ये सेशन सिर्फ और सिर्फ उन बच्चों के लिए है जो ईमानदारी से ये चैप्टर पहले पढ़ चुके हैं, सिर्फ एक रिवीजन के लिए आए, एक बहुत ही फास्ट क्विक रिवीजन। वैसे ATOMIC STRUCTURE अपने आप में बहुत ही लेंदी टॉपिक है, बहुत बड़ा टॉपिक है, उसको तो हम लोग बहुत सारे सेशंस में करते हैं, बट अगर आप क्विक रिवीजन चाहते हैं तो आपके लिए वीडियो है। ऑलराइट, चलिए ठीक है, thank you so much for watching this video. I hope आपको ये सेशन समझ में आया होगा। आप इसके जो नोट्स हैं वो अपनी ऐप से डाउनलोड कर सकते हैं, सर्च कीजिए वहां पर Manzil mind map, mind map series, sorry Manzil series नहीं, माइंड मैप सीरीज, वहां पर आपको इसके नोट्स मिल जाएंगे। एक पूरा चैप्टर का एक बेसिक आइडिया आपको हो, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। सारे लोग अपना ख्याल रखें, खुश रहें, हंसते मुस्कुराते रहें और पढ़ाई जरूर करते रहें, क्योंकि काम पढ़ने से चलेगा, सिर्फ मुस्कुराने से नहीं। बाय।